Hello friends, welcome to my kitchen. आज मैं home Made Soft paneer बनाना सिखाऊँगी। तो चलिए पनीर बनाना शुरू करते हैं। ये मैंने एक लीटर फुल क्रीम दूध लिया है। इसे गर्म होने देते हैं। जब इसमें उबाल आ जाएगा फिर हम इसे फाड़ेंगे। ये देखिए उबाल आ चुका है। गैस बंद कर देते हैं। अब इसे एक से दो मिनट तक ऐसे ही छोड़ देंगे। एक से दो मिनट हो चुके हैं। अब इसमें ये मैं दो चम्मच सिरका डालूँगी। यहाँ मैं सिरके का यूज़ कर रही हूँ। आप चाहें तो लेमन जूस या दही का पानी भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ सिरका इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि सिरका डालने से पनीर बहुत ही सॉफ्ट बनता है। तो ये देखिए, ये दूध अच्छी तरीके से फट चुका है। ये देखिए, किसी भी खाली बर्तन में एक छन्नी रख लें और इसके ऊपर कोई भी कॉटन का एक कपड़ा रखें और इस छेने को इसके अंदर डाल दें, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। इसके बाद इसके ऊपर एक ग्लास नॉर्मल पानी डाल दें, जिससे इसका सारा खट्टापन निकल जाए। और इसको इस तरीके से उठा के इसकी पोटली बना के इसको कस के दबाएँ, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। ऐसे घुमाते हुए इस तरीके से इसे रख दें और कोई भी भारी चीज़ इसके ऊपर रख दें। आधे घंटे के लिए इसको ऐसे ही ढक कर रखें। आधा घंटा हो चुका है, पनीर को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, हमारा पनीर बनके तैयार है। इसे काट लेते हैं कुछ इस तरीके से। इसे आप कोई भी शेप दे दें। ये देखिए, soft paneer बनके तैयार है। अगर अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।